हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। वीडियो थोड़ा लेट डाल रहा हूं मैं, एक्चुअली थोड़ा बिजी था तो कर नहीं पाया वीडियो। तो स्वागत करता हूं सबका मेरे चैनल में दोस्तों, जिसका नाम है Infobear. दोस्तों आज बात करेंगे ऐसे शेयर के बारे में जो बन चुका है एक लॉटरी का टिकट, और ये टिकट अगर आपने नहीं खरीदा है तो सोच लो कहीं देरी ना हो जाए, और जिसने खरीदा है वो संभाल के रखे, बिल्कुल बेचने की कोशिश ना करे। क्या मामला है, कौन सा शेयर है, कौन सी लॉटरी है, क्या टिकट है, पूरी बात बताऊंगा दोस्तों। ये शेयर आपको बहुत कुछ दे सकता है, उतना पोटेंशियल इस शेयर के अंदर है। लेकिन आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं चाहता हूं आप अंदाजा लगाओ मैं किस शेयर के बारे में बात कर रहा हूं, और अगर आप सही हो तो कमेंट में मुझे अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यूज बताइए कि कौन से शेयर के बारे में आप सोच रहे थे जब मैं यह सब बातें कर रहा था, कि कौन सा ऐसा शेयर हो सकता है जो आपको बढ़िया रिटर्न्स दे सकता है बहुत ही कम टाइम में या फिर आने वाले टाइम में। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आप बेयर न्यूज और डॉट इन को एक बार विजिट जरूर कीजिएगा। काफ़ी सारा स्टडी मटेरियल और काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें वहाँ पे धीरे धीरे अपडेट हो रही है। Telegram चैनल पे जुड़ने के लिए या फिर हमारे साथ कोरा में जुड़ने के लिए दोनों लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में आपको दे करके रखे हुए हैं, तो आप वहां पे जाके हमसे जुड़ सकते हैं। अब वापस आते हैं अपनी बात पे। बात कर रहा था दोस्तों एक टिकट के बारे में, एक लॉटरी के बारे में और करोड़ों रुपयों के बारे में। आपको पता है दोस्तों अभी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जो है बहुत तेजी से हो रहा है, चाहे वो इंडिया में हो चाहे वो इंडिया के बाहर हो। और काफी सालों से जो काम पेंडिंग था, जिसका इंफ्रास्ट्रक्चर होना बहुत ज्यादा जरूरी था, वो सेक्टर था इंडियन रेलवेज। जी हाँ, इंडियन रेलवेज में बहुत सारा काम होना बाकी है अभी भी। आप कुछ दिनों से देख रहे हो, कुछ साल से एक्चुअली, पिछले साल भी बात छेड़ी गई थी बुलेट ट्रेन की, और हमने वो सब पेपर वर्क और सब काम वो सब कर भी लिया, उसका काम भी स्टार्ट हो गया। और इसी के चलते गवर्नमेंट का एक शेयर जो है वो लाइमलाइट में आ गया था, जिसे आप आर I T S कहो, राइट्स कहो, रिट्स कहो, जिस तरह से आप इसको प्रोनाउंस करना चाहते हो आप इसको प्रोनाउंस करो। उस शेयर के बारे में बात करेंगे आज। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बेसिकली करता है इंडियन रेलवेज के लिए ये कंपनी जो है पीएसयू है। छोटा शेयर समझ के या पीएसयू समझ के इसे अंडरडॉग ना समझे, ये बहुत कुछ कर सकता है दोस्तों। इस शेयर में कैपेबिलिटी बिल्कुल है।
क्यों मैं इस तरह की बात कर रहा हूँ, इसने अभी तक क्या किया है, क्या कर सकता है, उसके बारे में मैं बात करूंगा। तो मैं आपको पहले लेकर के चलता हूं दोस्तों अपने एनएसई के साइड पे। फ्राइडे का डेटा है, अगर आप देखोगे तो फ्राइडे के डेटा में साढ़े छह लाख शेयर्स का ट्रेड हुआ था और लगभग सवा एक लाख शेयर जो है ना, डेढ़ लाख के आसपास के शेयर जो है वो उठाए गए थे, जो निकल के आ रहे हैं लगभग तेईस परसेंट अपने टोटल डिलीवरी वॉल्यूम से। <clears throat> अगर आप इसको देखोगे थोड़ा आगे जाकर के तो छोटी कंपनी, जैसे मैंने कहा कि छह हजार करोड़ की कंपनी है, दस रुपए का पी, माफ कीजिए दस रुपए का पी आप कंसिडर करो इसे। इसका इंडस्ट्री पी देखोगे तो दस पॉइंट दस है, तो नियर बाय बुक वैल्यू बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रही है दोस्तों, एक सौ तीन रुपए का बुक वैल्यू है और ईपीएस बाईस रुपए का है, यानी आपको दस रुपए इन्वेस्ट करके बाईस रुपए का रिटर्न यहाँ पे ऑलरेडी मिल रहा है। तो इसे आप समझ सकते हो कितना पावरफुल ये शेयर है और आपको कितना बढ़िया रिटर्न ये दे रहा है। शेयर का प्राइस है दोस्तों लगभग दो सौ छियालीस रुपए। अब मैं थोड़ा स्क्रॉल करके और एक चीज आपको बताऊंगा। सेल्स की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए अभी भी रेलवेज बंद है, तो उसके चलते भी दो क्वार्टर में देखेंगे मार्च का ट्वेंटी और जून का ट्वेंटी, तो इसमें ऑलरेडी वन फोर्टी वन और सिक्सटी फोर करोड़ का प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट ये ऑलरेडी दे चुका है। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, ऑलमोस्ट डेट फ्री है, तो एक बढ़िया इन्वेस्टमेंट बनती है अगर कोई कंपनी डेट फ्री हो, अच्छा परफॉर्म कर रही हो और आने वाले टाइम में इसका फ्यूचर बहुत बेटर हो। अब इस शेयर को अभी ये तो इसने सारा चीजें हमें बता दिया कि क्या कर रहा है, किस तरह से कर रहा है, डिविडेंड भी दे रहा है टाइम टू टाइम और बढ़िया डिविडेंड दे रहा है। और इसकी होल्डिंग की बात करेंगे तो देखिए प्रमोटर जो है वो सेवेंटी टू परसेंट होल्ड करके रखा हुआ है, प्लेज कुछ भी नहीं है, फॉरेनर्स ने अपना होल्डिंग यहाँ पे थोड़ा कम किया हुआ है, जिसको डीआईआई जो होते हैं उसमें ऑब्जर्व कर लिया है। अब इसके बारे में थोड़ा सा बात करेंगे तो कंपैरिजन देखेंगे तो इसके जो भी कंपटीटर है उसके कंपैरिजन में प्राइस इसका बहुत ही कम है और क्वार्टर प्रॉफिट देखोगे इसका तो सबसे ज्यादा है, यानी कम लागत में ज्यादा पैसे देने वाला शेयर ये ऑलरेडी बन चुका है। अब इसमें ऐसा क्या होने वाला है कि ये शेयर जो है ये एक लॉटरी का टिकट बन चुका है, उसके बारे में बताता हूं। देखिए रिट्स ने अपने शेयर्स का बायबैक अनाउंस कर दिया है जो लगभग दो सौ सत्तावन करोड़ का होने वाला है।
और ये 257 करोड़ में ये लगभग खरीदेंगे एक करोड़ के एक करोड़ शेयर्स, एक करोड़ इक्विटी शेयर लोग खरीदेंगे, जिसका फेस वैल्यू रहेगा दस रुपए और प्राइस रहेगा 265। तो अभी अगर आप देखने के अंदाजा लगाओगे तो प्राइस कुछ 45 के आसपास, 46 के आसपास है, तो आपको पर शेयर ज्यादा से ज्यादा बीस रुपए मिलेगा, इससे ज्यादा नहीं मिलने वाला। अब ये डेट जो है इसकी एक्स डेट है सितंबर थर्टीएथ, यानी आने वाला वेडनेसडे इसके लास्ट डेट है, जिस दिन ये गवर्नमेंट बायबैक कर लेगी अपने एक करोड़ शेयर्स। अभी ये एक करोड़ शेयर बायबैक करने के बाद होगा क्या, मैं बताता हूं। इसका देखिए, एक लाख शेयर अगर आपके पास है और आप ईपीएस दस रुपए का दे रहे हो और ऑल ऑफ अ सडन उस एक लाख में से समझो तीस हजार शेयर हम लोग निकाल लेते हैं तो शेयर बच जाते हैं सत्तर हजार, तो ईपीएस जो है वो बढ़ जाता है दोस्तों, क्योंकि जो तीस हजार शेयर निकाल लिए गए उसमें जो ईपीएस डिवाइड हो रहा था वो जाएगा उन सत्तर वालों जो शेयर्स है उसमें वो एडजस्ट हो जाएगा, यानी मेरा दस रुपए का ईपीएस मेरा बढ़ चढ़ के बारह से तेरह रुपया हो सकता है, यानी यहाँ पे ईपीएस बढ़ने की बढ़ सकता है और ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी, बहुत बड़ी स्ट्रेंथ देगी अपने शेयर को और आने वाले टाइम में बहुत ज्यादा इन्वेस्टर्स को रिट्स जो है वो अट्रैक्ट कर सकता है और इसका प्राइस आपको बहुत ही बढ़ते हुए देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ में आने वाले टाइम में गवर्नमेंट में काफी ज्यादा प्लान्स बना करके रखे हुए हैं इंडियन रेलवेज के लिए, काफी सारे नए रूट्स बनाने हैं, काफी सारे नए बोगीज बनाने हैं, काफी सारे प्राइवेट सेक्शंस को सपोर्ट भी करना है। तो आने वाले टाइम में रिट्स के लिए बहुत ज्यादा काम होने वाला है और प्रॉफिट मार्जिन आप ऑलरेडी देख चुके हो। अब रिट्स के बारे में बात करेंगे तो देखिए हमारा जो टिकर टेप है वो बता रहा है कि ये फिलहाल इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे ट्रेड कर रहा है, एफडी से बेटर रिटर्न देता है, एंट्री पॉइंट सबसे बढ़िया है और कोई फ्लैग नहीं है। इससे 80% जो है वो लोग सजेस्ट कर रहे हैं आपको कि आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। जो भी एनालिसिस करने वाले लोग होते हैं वो आपको सजेस्ट कर रहे हैं इसमें कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब इसका रिटर्न्स देखेंगे एक साल का अगर आप देखोगे तो यहाँ पे माइनस रिटर्न आपको दे रहा है लगभग माइनस नाइन पॉइंट नाइन सेवन। वो अभी इसमें ज्यादा बीच के ऑप्शंस हमें अवेलेबल नहीं है, सिर्फ पांच साल का, एक साल का, देखिए पांच साल का भी मैं कर रहा हूँ तो यहाँ पे forty four point thirty nine percent का रिटर्न ऑलरेडी मुझे मिल चुका है। और यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी अगर हमें मिल जाती है, देखो जो मेरे दोस्त लोग 300 के ऊपर में फंसे हुए हैं अभी वो कुछ नहीं कर सकते, उनके पास एक ऑप्शन होता है, वो है एवरेजिंग का, और वो ऑप्शन मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करता हूँ एवरेज करने के लिए। लेकिन ये अपॉर्चुनिटी है, मुझे दिखी इस टाइम पे ये शेयर लेना एक बढ़िया इन्वेस्टमेंट है। क्यों बढ़िया इन्वेस्टमेंट है वो भी तो मैंने आपको बता दिया है। साथ ही साथ में अगर आप चार्ट देखोगे दोस्तों इस शेयर का, तो शेयर जो है वो फंसा हुआ एक छोटे से टनल के अंदर, एक छोटे से पाइप के अंदर। ये इसे कहा जाता है दोस्तों प्रेशर क्रिएट करना। यहाँ पे प्रेशर क्रिएट हो रहा है, जिस दिन ये फूटेगा शेयर आपको बहुत ज्यादा ऊपर जाते हुए देखने को मिल सकता है। ऐसे प्रेशर में भी शेयर डिविडेंड दे रहा है, वो भी सोलह रुपए का। यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइस का स्ट्रेंथ जो है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है। कहीं ना कहीं हमें यहाँ पे एमएसीडी भी बता रहा है कि आने वाले टाइम में ये ग्रोथ होगा। फिलहाल अगर आप चार्ट को देखोगे तो weak hand buying and selling चल रही है, इसकी वजह से शेयर अभी पाइपलाइन में है। जिस दिन ये शेयर आपको यहाँ से निकाल देगा, अगर मैं इसको थोड़ा सा आगे लेकर के जाता हूँ, आपको एक छोटा सा चीज करके दिखाता हूं मैं। यहाँ पे मैं अगर इसको ज्वाइन कर लेता हूं तो एक छोटा सा डाउन ट्रेंड बनता हुआ आपको दिखेगा कहीं ना कहीं। तो ये शेयर आपको आने वाले टाइम में बेहतरीन रिटर्न दे सकता है अगर आप इसको सही टाइम पे सही प्राइस पे बाय कर लो। टनल जब फूटेगा तो रिटर्न्स का बारिश होगा दोस्तों। इसको आप अभी बाय करने का सही टाइम क्यों है? तीस तारीख आने वाली है मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे को, और उसके बाद ईपीएस बढ़ेगा। और ये जितने भी ग्रीन्स आप देख रहे हो ये just because of that EPS वाला फंडा 240 का शेयर छह रुपया बढ़ चुका है। और मंडे को इसमें अगर आप बाइंग देखने को मिल सकती है अगर आपको, तो आपको भी वहां पे इंटरेस्ट दिखाना है बिल्कुल। ये डिपेंड करता है दोस्तों कि आप किस तरीके से बाइंग करते हो और आप किस स्लॉट में बाइंग करते हो। यहाँ पे स्लॉट बाइंग में हमेशा आपको स्लॉट बाइंग सजेस्ट करता हूं, टोटल बाइंग में कभी किसी को सजेस्ट नहीं करता कि एक साथ आप पूरा का पूरा पैसा डाल दो। तो आप स्लॉट बाइंग कर लेना, जैसे ही आपको मोमेंट मिल जाता है। मेरे ख्याल से 240 के आसपास अगर ये शेयर आपको मिल जाता है तो आप फर्स्ट स्लॉट बिल्कुल खरीदिएगा। उसके नीचे अगर ये एक डिप दे देता है आपको मंडे ट्यूसडे को, तो बिल्कुल आप वहीं पे भी खरीद सकते हो। लेकिन शेयर को होल्ड करना और लंबे टाइम के लिए होल्ड करना आपके लिए बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी हो सकती है, स्पेशली जो बड़े शेयर्स में नहीं जाना चाहते और छोटे शेयर्स में भरोसा नहीं करते। तो दोस्तों ये था मेरा वीडियो आज रीट्स के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को दोस्तों जरूर Subscribe कीजिएगा। अच्छा लगता है आपके लिए वीडियो करना और जब आप जुड़ते हो तो और भी अच्छा लगता है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।